इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं friends कि आप दोस्तों iQOO Z six lite five G mobile phone में volume down button से आप कोई भी app open कैसे कर सकते हैं, मतलब कैसे खोल सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इसके लिए आपको अपने iQOO Z six lite five G mobile phone की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाकर नीचे आना है। नीचे आने पर आपको ऑप्शन मिलता है शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। इसमें आपको ऑप्शन मिल जाएगा क्विक एक्शन का, इस पर आपको क्लिक करना है। और इसमें देखिए ये क्विक एक्शन वाला सेटिंग आपको इस तरीके से ऑन रखना है। अगर इस तरीके से बंद है तो आप यहाँ पर क्लिक करके ऑन कर दीजिएगा। और इसमें नीचे आइएगा तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ओपन ऐप का, इस पर आप क्लिक करिएगा ओपन ऐप पर। तो आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे ऐप आ जाएंगे। अब यहाँ से देखिए आप जिस ऐप को सिलेक्ट दोस्तों कर देंगे तो volume down button दबाने पर आपके फ़ोन में वही ऐप ओपन होगा। जैसे देखिए मैं यहाँ से क्रोम को सिलेक्ट कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं ओपन ऐप में क्रोम सेलेक्ट हो गया। अब इससे क्या होगा कि जब हम कि जब हमारा मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन बंद होगा, मतलब स्क्रीन ऑफ होगा, तो उस टाइम जब हम volume down button जिससे आवाज़ कम होता है उस बटन उस बटन को कुछ देर दबा कर रखेंगे तो डायरेक्ट वहाँ पर हमारे फ़ोन में जो है क्रोम का ऐप ओपन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने क्रोम को ही सिलेक्ट कर रखा है। सो इस तरीके से आप दोस्तों अपने iQOO Z six lite lite five G के मोबाइल फ़ोन में कोई भी ऐप को आप आप ओपन कर सकते हैं volume down button से। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।